आपके लिए एक नियू सीरीज लेकर आये हैं इसमें हम डिसकस करेंगे सम इंपोर्टेंट गवर्नर एंड कवर्नर जनरल्स को ओके यह सीरीज आपके लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल रहेगी प्री एस मेंस पॉंट आज का मारा टॉपिक है जुदिशियल रिफॉर्म्स वोरें हैस्टिंग्स वोरें हैस्टिंग्स बेंगॉल का गवर्नर बनता है इन 1772 इसके बाद बिटिश पार्लिमेंट ने 1773 में एक फेमस एक्ट को पास किया इसका नाम था रेगुलेटिंग एक्ट पास होता है 1773 में और उसके बाद बैंगॉल का गवर्नर बन जाता हैं Gouverneur General ऑफ बेंगॉल वरें स्टिंग्स पहले से इंडिया में है और यह बेंगॉल का गवर्नर था तो यह सेम बंदा बन जाता है चंहिसे अग्या में रहता हैं कि सेवंटीन एटीफ तब है अब अब बात करते हैं इसके judicial reforms की वारें हैस्टिंग के judicial reforms ने इंडिया में एक बेस बनाया था जिसके उपर आज हमारी modern judiciary work कर रहे हैं तो जो हमारा जो modern judicial system है इसका बेस हम देखेंगे तो वारें हैस्टिंग के जो रिफॉर्म से वहां से ओके फ्रेंड्स फस्ट हमें देखना होगा कि वह इन हैस्टिंग से पहले क्या हो रहा है वह रहें से पहले बैंगोल में जो जुडिशिल पावर थी वो थी जमीदार्स के पास कि एंड इस जमीदार्स डिसाइडेड बोथ सिविल एस वेल एस क्रिमिल केसे ओके वारें हैंस्टिंग्स अब उसमें चेंज करता है फस्ट उसने क्या किया वह रहें स्टिंग्स डिस्टिक लेवल पर कुछ कोट्स बनाता है तो फस्ट आपको यह रखना है कोट का नाम था दीवानी अदालत एंड सेकंड टाइप के कोटें को हम बोलते हैं फौजदारी अदालत फस्ट हम डिसकस करते हैं दीवानी अदालत का मतलब है कि सिविल केसे को यह कर सकती है ओके दीवानी रेवेन्यू सिविल केसे इस अदालत को प्रसाइड करेंगे क्लेक्टर करें कौन-क्रोब मेरीजस करें व्यांद करें तो inquisнюt योडोड बोलते हैं इनको करेंगे और यहांपर ती दीवानी डमी रेख ना चलेगा पर हिंद्धु trainings ुंपर मुस्लिम ब्हरें हैं रुपे की बात करें तो को द्धीवानी अदालट बोलते हैं फाइम हंड्रेड stress rab कश्रेश को SK कर सकती 500 रुपीज से ज़्याद कर कोई केस है क्यों कर सकती यह केस फिर जाएगा सदर्दीवाणी अदालत में वोगय और सदर्दीवाणी अदालट थी कैलकटा में यह हैं क्लिए नेक्स रूम आते हैं फौजदारिदारे यदालत को हम क्रिमनल कोट भी बोलता हैं फौजदारी अदालत को प्रेसाइड करेंगे इंडियन अफिसर और इंडियन ऑफिसर्स यहां पर केश को सुनेंगे विद्धा हेल्प ऑफ काजी मुफ्ती मॉल्वीज आप कह सकते हैं यह वो बंदे होते हैं जो मुहमधन लोग या इसलामिक लोग के जानकार होते हैं तो इसका मतलब आप अग्सक्राइब के सब्सक्राइब करते हैंैं जो औरृवा इपलाइब होंगे वह रहाफ होंगे बड़ देवानी अडालत में जो लेकल के वोंगे पर हिंदOOD लोग एंड मुसलिम के उपर मुसलिम लुग अब यहां पर आपको यह आ रखना है कैच भी है कि फोजदारी अदालत परिश्मेंट नहीं दे सकती अगर इसको कैपिटल परिश्मेंट देना है तो इसको सर्टिफाइब करेगी इसके उपर जो अधालत है इसको हम बोलते हैं सदर को निजामत अधालत और सदर Arabic सेवंटीन सेवंटी स्री Si Bu17S Canada में एंडिया में एक supreme court यहां प्रिम में सप्रीम कोड़ सकतु तों यहां पर में सुप्रिम कोड़ बन चुका था है कि अब स्प्रीम कोड़ की ऐंडर में जो भी ब्रीटिस सब्जेक्ट हैं तिक हैं इंडिया अगर कोई केस है और यह केस है यहां पर लोग की बात करते हैं ओके यहाँ पर लोग की करते हैं तो Supreme Court में यह होंगे English लोग हैं कि आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर हो नहीं थी यहाँ पर Hindu law Muslim law इधर Muslim law और English law इनको क्या है यह दूसरे फंद्र कर रहा है नहीं लिए छोनी करते है वर τις यहाँ न्हीं दे पाया था बाद में कौर्ण वॉलेस आता है कुछ दूसरे रिफॉर्म को यहां पर लेकर आता है वो हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे तो यह था वर्र हैंस्टिंग्स इसने यहां पर एक मॉडल जुडिशियल सिस्टम दाने के ट्राई किया और उसके बेश पर आज हम वर्क करते हैं हमारी जुडिशरी वर्क करती है ओके फ्रेंड्स देन वह आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा इसको लाइक करिए शेयर करिए हमारी यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करि okay thank you